हाय दोस्तों, कैसे हैं आप? हम उम्मीद करते हैं कि आप अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही अच्छी चल रही है। दोस्तों आज फिर हाजिर है एक नई क्लास के साथ और आज की क्लास में हम जानेंगे Navodaya Entrance Exam 2025 का जो form आ गया है इसके लिए कौन पात्र है, मतलब कौन लोग हैं जो इस Navodaya Entrance Exam 2025 का form भर सकते हैं, कौन बच्चे भर सकते हैं इस form को। हालांकि इसकी एलिजिबिलिटी बहुत चीज है इसमें, लेकिन हम उन पे फोकस करेंगे। हमने एक वीडियो पीछे बनाया था अभी एक दिन पहले ही, उसमें दो चार दस पांच कमेंट, एक ऐसा कमेंट, एक ही जैसा कमेंट आ रहा है और जिसमें उनके प्रश्न हैं, उन प्रश्नों पे हम विचार करेंगे और कुछ उत्तर आपसे चाहेंगे और कुछ हम आपको देंगे। ठीक है, विचार करना बहुत जरूरी है क्योंकि प्रश्न ही ऐसे हैं जो कि नवोदय का जो गाइडलाइंस है उससे क्लियर ही नहीं हो पा रहा है कि आखिर इस उनके प्रश्न का जवाब क्या है और कैसे उनको संतुष्ट किया जाए। जरा हम भी देखते हैं इन प्रश्नों को जो पूछा गया। मतलब हमारा आज ये है कि नवोदय का form कौन भरे, नवोदय का form, नवोदय 2025 का form कौन भरे, ठीक है, कौन भरे। इसको लेकर के कई चीजें इसमें आएंगी। जैसे देखिएगा, नवोदय ने इस बार कई चीजें सेम रखा हुआ है, ज्यादा परिवर्तन कुछ नहीं है। एक चीज को लेकर ज्यादा प्रश्न उठ रहे हैं कि डेट ऑफ बर्थ, मतलब इस बार हर साल जो 10 से 12 वर्ष हुआ करती थी उम्र, इस बार 9 से 11 कर दिया है। इसको लेकर के चीजें ज्यादा हो रही हैं, शायद कमेंट में भी ऐसा कुछ आया है। आइए हम जानने की कोशिश कर रहे हैं, कमेंट में हम देखने की कोशिश कर रहे हैं। कमेंट है सबसे पहला राजीव यादव जी का कि सर DOB मैच नहीं कर रहा है, DOB चेंज करवा सकता हूं क्या? मतलब इनका क्या है समझिएगा, बहुत लोगों की ये प्रॉब्लम होगी। DOB का मतलब डेट ऑफ बर्थ, जिस बच्चे का इनको डेट ऑफ बर्थ, मतलब जिस बच्चे का form भरना है उसका डेट ऑफ बर्थ जो इस बार नवोदय ने दिया है उसके अंदर शायद नहीं आ रहा। मतलब कि एक मई, एक मई जो दिया गया है 2013 से 31 जुलाई, 31 जुलाई 2015 के बीच, या ये दोनों डेट भी उसमें शामिल होना चाहिए। मतलब 1 मई के बाद और 31 जुलाई 2015 से पहले, या ये दोनों डेट अगर किसी बच्चे के डेट ऑफ बर्थ है तो बच्चा form अप्लाई कर सकता है। तो राजीव जी शायद कह रहे हैं सर ये DOB मेरा मैच नहीं कर रहा है। राजीव जी मैच नहीं कर रहा है तो इन्होंने कह रहे हैं कि क्या मैं चेंज करवा सकता हूं। देखिए मैं वही अभी हाला एकदम करंट जानकारी देते हैं। आपने सुना होगा विद्या ज्ञान उत्तर प्रदेश में लखनऊ है इसका, दो एक जगह और भी है। तो ये विद्या ज्ञान जो गरीब बच्चों का एंट्रेंस एग्जाम के तहत एडमिशन अपने में लेता है, उसने एक इस बार क्या किया था, मेरे ही परिचय का एक बच्चे का, इस बार उसने डेट ऑफ बर्थ चेंज करवाने की वजह से या आधार दोबारा परिवर्तन कराया गया, ये उन्हें कोई उनके पास ऐप्स था उसमें डाले, पता चला कि आधार ये दोबारा बनवाया गया है, सीधे उन्होंने बच्चों को एडमिशन नहीं लिया और बच्चे को भेज दिया। देखिए राजू जी, आपके पास ऑप्शन है, आप चेंज करवा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, बिना आधार का अपने रेजिडेंस पे भी फॉर्म डलवा सकते हैं अपने निवास प्रमाण पत्र से, और फिर से आप अप्लाई कर सकते हैं या उसमें सुधार कर सकते हैं। लेकिन वही बात है, कहीं नवोदय ने भी ऐसा कर दिया तो फिर तो बच्चे के लिए प्रॉब्लम हो जाएगी। वैसे तो प्रॉब्लम अभी भी है, तो आप रिस्क उठाना चाहें तो उठा सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। वैसे ये एक अपराध होगा, ये भी बात है, क्लियर कट ना। तो आप बदलवाना चाहें बदलवा सकते हैं, बहुत सारे लोग बदलवा के ऐसे देते हैं, लेकिन तरीका ठीक नहीं है। लेकिन ठीक है, कभी-कभी हमसे अनजाने में गलती हो जाती है, क्योंकि डेट ऑफ बर्थ बच्चे का सही रहता है, जो मैं चाहता हूं वही था, लेकिन गलती से ये हो गया है। क्यों? क्योंकि शुरुआत के दिनों में जब बच्चों का आधार कार्ड बन रहा था तो उतना कोई केयर नहीं कर रहा था, और बनाने वाले भी जो मन करे वो डेट डाल देते थे। अब साल बता दिया, डेट जो मन करे वो डाल दिया, जो महीना मन करे वो डाल दिया, तो इसकी वजह से भी गड़बड़ी बहुत सारे लोगों की हो गई होगी। अगर आधार कार्ड आप पहली बार चेंज करवा रहे हैं तो हो जाता है चेंज, अगर दूसरी तीसरी बार है तो बड़ी समस्या भी होती है चेंज कराने, तो कोई दिक्कत नहीं, आप करवा लें। मेरे भी परिचय में बहुत सारे लोग चेंज करवा के एडमिशन लिए। ये तो आपका जवाब रहा। आगे है रमाकांत मौर्य जी हैं, कह रहे हैं मैं सीआरपीएफ में जॉब कर रहा हूं। जय हिंद सर, सीआरपीएफ में जॉब कर रहा हूं, उत्तर प्रदेश इलाहाबाद का रहने वाला हूं। इस समय श्री गंगानगर जिला राजस्थान में केंद्रीय विद्यालय में पाँच फिफ्थ में बच्ची पढ़ती है। मैं कहां से फॉर्म अप्लाई कर सकता हूं? देखिए बच्ची आपकी केंद्रीय विद्यालय में पढ़ रही है। देखिए इसी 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 का जवाब हम सभी लोग ढूंढेंगे, जितने सारे लोग देख रहे हैं ये इसी क्वेश्चन का जवाब आप सभी लोग ढूंढने की कोशिश करिएगा। मैं भी एक सरकारी टीचर हूं, मैं अपने जिले से हटके किसी दूसरे जिले में पढ़ाने का काम कर रहा हूं। सपोज हमारे जैसे बहुत सारे होंगे जिनके बच्चे परिवार उनके साथ रह के पढ़ाई लिखाई बच्चे कर रहे होंगे। सपोज करिए उनका बच्चा किस जिले से भरे, भाई हम पढ़ा रहे हैं दूसरे जिले में, वहां के निवासी तो नहीं होंगे ना, सब लोग तो वहां घर नहीं बनवाए होंगे भाई, इक्का दुक्का कुछ लोग परसेंटेज में बनवा सकते हैं, लेकिन सब लोग तो ऐसा किए कि अब सीआरपीएफ के ये हमारे जो जवान हैं इन्होंने तो वहां पे निवास नहीं बनवाया, अगर बनवाया है तो भाई वहां से आप डाल सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। बच्ची राजस्थान में पढ़ रही है तो राजस्थान से ही अगर वहां पर आपका JNV है, नवोदय विद्यालय है, तो वहां से फॉर्म अप्लाई आप बिल्कुल कर सकते हैं। लेकिन प्रश्न यही है कि क्या मैं अपने जिले, क्या मैं अपने जिले इलाहाबाद से जो इन्होंने रहने वाले हैं, इलाहाबाद से बच्ची का कर सकता हूं या नहीं कर सकता हूं। फिर इनका एक प्रश्न और भी है, इन्होंने एक प्रश्न और भी कहा है कि केबी का बच्चा शहरी या ग्रामीण किस में आएगा। केबी का बच्चा शहरी, पहले तो भरने की बात किया जाए, और वो स्कूल अगर ग्रामीण क्षेत्र में आता है तो ग्रामीण का बच्चा होगा, वो तो स्कूल ही बता देगा ना, और शहरी क्षेत्र में आता होगा तो शहर का बच्चा होगा। इसमें तो बहुत डाउट नहीं होने का, अक्सर विद्यालय केबी वाले शहर में ही हुआ करते हैं। तो इसी का प्रश्न जरा आप लोग भी अपने तरीके से सुलझाइएगा, क्योंकि नवोदय ने जो दिया है, नवोदय ने कहा है कि बच्चा जिस जिला में पढ़ रहा है या जिस प्रदेश में पढ़ रहा है, प्रदेश की बात तो हालांकि इन्होंने नहीं किया है, लेकिन जिले के बाद इन्होंने किया है कि जिस जिला में पढ़ रहा है उसी जिले का निवासी होना चाहिए और उसी जिले के नवोदय से वो फॉर्म भर सकता है नवोदय विद्यालय के लिए। तो फिर तो आप फंस गए ना सर। इसी के लिए मैं भी परेशान हूं, यही मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि एक ऐसा स्पष्ट क्यों नहीं उसमें कहा गया है कि नहीं ऐसी परिस्थितियां भी कुछ लोगों के साथ हो सकती हैं तो अपने गृह जनपद से भर सकते हैं। ऐसा होता तो बहुत अच्छा होता, सब लोग अपने गृह जनपद से भरने में इच्छुक हैं, अच्छा भी है सबको, या उनको छूट मिलनी चाहिए। बच्चा कहीं से भी पढ़े ये उसका क्या आ, मतलब दोष है। हम फॉर्म भरने के लिए तो उसे अप्लाई करने का तो मौका दें। तो ये प्रश्न है, थोड़ा इस पे आपका जवाब हमें चाहिए, कमेंट के द्वारा जरूर बताइएगा। आगे और प्रश्न भी किया गया है। आगे प्रश्न है कि आ, सर एज 10 से 12 होता था लेकिन इस बार 9 से 11। मैं वही प्रश्न की बात कर रहा था कि 9 से 11 हो रहा है, ये 9 से 11 वर्ष की बात यहाँ पे हो रही है, 9 से 11 जो कि पहले हुआ करता था, अब है ये। और पहले ये क्या हुआ करता था, 10 से 12, 10 से क्या हुआ करता था 12 वर्ष, ऐसा हुआ करता था। तो मुझे जो लग रहा है कि पिछले साल से ही ये पैटर्न आपका चेंज हुआ है कि हालांकि हर साल जो पेपर हमारा या सत्र नवोदय के लिए क्या होता था आपका अप्रैल नहीं था, जुलाई था ना, जुलाई के आसपास रिजल्ट आया करते थे और ये होता था। और इस साल या पिछले साल से ही ये कर दिया है, लेकिन पिछले साल भी रिजल्ट जुलाई के आसपास आए थे और इस बार तो रिजल्ट बहुत पहले आ गया। हुँ? शायद इसकी वजह से ये हमको लग रहा है थोड़ी सी चेंजिंग आई, शायद इसकी वजह से, शायद, मैं क्लियर नहीं कह सकता हूं। तो आप क्या करें, जो नवोदय का गाइडलाइन है उसके अनुसार तो काम हमें करना ही पड़ेगा, इसमें कोई दो राय नहीं है, इससे हम बच नहीं सकते। हाँ, दो तीन बातें और मुझे बतानी थी कि आ, अब हमारे कहने का मतलब, जो बच्चा फॉर्म अप्लाई कर रहा है नवोदय के लिए, अगर वो शहरी है ग्रामीण है, ये आप पहले ही क्लियर कर लीजिए स्कूल से। अगर बाद में ये गलत पाएगा, क्योंकि उन्होंने कहा है कि यदि बच्चा ने दोबारा फॉर्म भरा है, अगर पहले कभी पेपर कक्षा छः के लिए दिया है और दोबारा कक्षा छः के लिए दिया है तो बाहर हो जाएगा। अगर बच्चा ने कोई गलत इंफॉर्मेशन दिया है, गलत इंफॉर्मेशन, जैसे मान लीजिए ओबीसी का बच्चा है लेकिन उसे केंद्र का सर्टिफिकेट ओबीसी का नहीं है, अगर केंद्र का सर्टिफिकेट ओबीसी का नहीं है तो फिर बच्चा वो ओबीसी का हुआ नहीं, और हुआ नहीं तो उसे वो जो थोड़ी बहुत छूट मिल सकती थी वो मिलेगी नहीं। तो ये आप पहले क्लियर कर ले ये सब चीज़ें। डॉक्यूमेंट जब आप परीक्षा निकाल लेंगे, एडमिशन के लिए जाएंगे तो बिल्कुल सही चाहिए, और थोड़ी भी गड़बड़ी हुई तो आप बिल्कुल बाहर कर दिए जाएंगे। और इस बार का परिणाम आप दे सकते हैं कि बहुत सारे JNV विद्यालयों में अभी एडमिशन पूरे भरे नहीं है सेकेंड लिस्ट आने के बाद भी, तो थर्ड लिस्ट आने की भी संभावना है, यहाँ पर भी आप खुश हो सकते हैं। जिन बच्चों का अभी थोड़ा बहुत इक्का दुक्का नंबर, जितने बच्चे नंबर तक के बच्चे हो गए, अगर एक आध दो नंबर उनसे कम है तो उनकी संभावना है कि अभी एडमिशन उनका हो सकता है। तो ये छोटी सी बात थी, बहुत बड़ी बात नहीं थी, ये प्रश्न थोड़ा सा था तो मैंने इस पे बात करने की कोशिश की आपसे कि आप इसको समझ पाएं और अपनी राय जरा इस पे रखें कि आपकी राय क्या है। मैं आपकी राय जानना चाहता हूं। मैं उम्मीद करता हूं कि मैं जो बताने की कोशिश कर रहा था या जो आपसे जानने की कोशिश कर रहा था उसको आप समझ पाए होंगे। आज के लिए इतना ही। इस चैनल पे मैं बता रहा हूं आपको कि पढ़ने का काम भी होता है और वही काम मेरा मेन है। जानकारी देने के लिए बहुत अच्छे अच्छे लोग हैं और जानकारी आपको देते हैं, लेकिन कभी-कभी हम भी आ जाते हैं जहां पे मुझे लगता है कि ये मेन मुद्दा है। कारण बहुत हैं जो आप जानते हैं कि कक्षा पाँच में बच्चे को पढ़ा, दो हज़ार चौबीस के सत्र में, दो हज़ार पच्चीस में कक्षा पाँच में होना चाहिए बच्चे को। आपको पता है उसका डेट ऑफ बर्थ इसके बीच में होना चाहिए। आपको आ, पता है कि आ, वो बच्चा लगातार तीन चार पाँच पढ़ा हो, ऐसा बीच में कहीं गैप ना हो। वो बच्चा किसी आ, ऐसे स्कूल से हो जो सरकारी हो या सरकार द्वारा मान्यता प्राप्त हो। ये सब चीज़ें होंगी, उनके जो डॉक्यूमेंट हों वो जो, हाँ, एक प्रश्न और दिमाग में यहाँ पे है कि लोग बात कर रहे थे कि हेडमास्टर, हेडमास्टर जो भरने के लिए आपका प्रोफार्मा मिलेगा वो कौन सा। मान लीजिए बच्चा तीन किसी और विद्यालय से, चार किसी और विद्यालय से, पाँच किसी और विद्यालय से, तो मान्य किसका होगा? मान्य उसका होगा जो कक्षा पाँच में जहाँ पे बच्चा पढ़ रहा है वहाँ के हेडमास्टर से वो भरा के लाएगा, वही वाला मान्य होगा। क्योंकि वहाँ पे जब वो बच्चा एडमिशन के लिए गया होगा तो, तो वो दोनों सर्टिफिकेट उसके पास होंगे, तो वही का एक जगह का मान्य होगा फिफ्थ वाला। तो ये भी एक प्रश्न दिमाग में लोगों को था और इसका जवाब जितना हम दे सकते थे आपको दिए। आज के लिए इतना ही, नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे। जय हिंद दोस्तों।